आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel english babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक न्यूज़ रिपोर्ट लेके टाइम्स ऑफ इंडिया से। और मैं करने वाला हूँ इसको हिंदी में ट्रांसलेट और ट्रांसलेट के अलावा आ, मैं आपको यहाँ पर हर वर्ड की मीनिंग भी बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसकी हेडलाइन देख लेते हैं। Two minors stabbed 18 year old several times in front of friends to show off their clout. क्या मतलब हुआ इसका? आ, दोस्तों माइनर्स का मतलब होता है नागा नाबालिग। दो नाबालिगों ने स्टैब्ड क्या कर दिया? स्टैब कर दिया। स्टैब का मतलब होता है चाकू मार देना। चाकू मार दिया किसको? स्टैब 18 ईयर ओल्ड 18 साल के व्यक्ति को। सेवरल टाइम्स मतलब कि कई बार। सेवरल का मतलब होता है कई, सेवरल टाइम्स मतलब कई बार। इन फ्रंट ऑफ फ्रेंड्स मतलब कि दोस्तों के सामने। टू शो, टू शो मतलब to show off, to show मतलब दिखाने के लिए, देयर क्लाउड अपनी ताकत दिखाने के लिए। तो दोस्तों ये इसकी हेडलाइन थी। अब मैं इसको पढ़ना शुरू करता हूँ और आपसे रिक्वेस्ट है इसको बिल्कुल ध्यान से सुने और जो भी word meaning आपको काम का लगे आप उसे ज़रूर नोट करें। Police zeroed in on two 15-year-olds for the murder of a teenager whose body was found in the forest area of Bhati Mines on Saturday by narrowing down the list of suspects on the basis of footage from CCTV cameras on the way to the crime spot. क्या मतलब हुआ? आ, दोस्तों जीरोड इन का मतलब होता है आ, निशाना लगाकर या छोटी सी जगह पर लक्ष्य लगाकर पहुंच जाना। तो क्या मतलब हुआ? Police zeroed in on two fifteen year olds मतलब पुलिस जो है आ, पुलिस ने जीरो इन किया दो पंद्रह साल के लड़कों को, टू फिफ्टीन टू ईयर ओल्ड्स, दो पंद्रह साल के व्यक्तियों को, फॉर द मर्डर, मर्डर के लिए मतलब हत्या के लिए, ऑफ ए टीनेजर, टीनेजर का मतलब होता है किशोर, एक किशोर की हत्या के लिए। हुज बॉडी वॉज फाउंड मतलब कि जिसकी लाश पाई गई थी, वॉज वो found in the forest area मतलब जंगल के एरिया में, ऑफ भाटी माइंस, भाटी माइंस के जंगल के एरिया में, ऑन सैटरडे, सैटरडे को, बाय नैरोइंग डाउन। दोस्तों नैरोइंग डाउन का मतलब होता है सीमित कर लेना। आ, जैसे कि मान लीजिए हमारे पास कोई लिस्ट है जिसके अंदर सौ नाम है और उसके अंदर जो हम काम के अंदर जो भी उन सौ में से जो हमें लगता है ज़्यादा हमारे काम के, हम उस लिस्ट को छोटा कर लेते हैं, किसी चीज़ को सीमित कर लेते हैं, उसे कहते हैं नैरोइंग डाउन। तो किसी भी चीज़ को सीमित कर लेने को क्या बोलते हैं? नैरोइंग डाउन। तो क्या मतलब हुआ? बाय नैरोइंग डाउन मतलब नैरोइंग डाउन करके द लिस्ट, लिस्ट को ऑफ सस्पेक्ट्स मतलब कि जो संदिग्ध थे उनकी, उन, उनकी लिस्ट को नैरोइंग डाउन करके, ऑन द बेसिस ऑफ किस, ऑन द बेसिस ऑफ मतलब आधार पर, on the basis of footage, footage के आधार पर, फ्रॉम सीसीटीवी कैमराज, जो सीसीटीवी कैमरे की जो फुटेज थी उसके आधार पर, ऑन द वे मतलब कि रास्ते पर, टू द क्राइम स्पॉट जो कि घटना स्थल के रास्ते पर थी। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं इसको।
अकॉर्डिंग टू द कॉप्स, मतलब कि, अ, अकॉर्डिंग का मतलब होता है अनुसार, पुलिस के अनुसार, a passer by called the police on Saturday afternoon regarding a male body lying near Radha Krishna Mandir telephone Mohalla. क्या मतलब हुआ? अकॉर्डिंग टू कॉप्स मतलब कि पुलिस के अनुसार, आप पासर बाय, दोस्तों पासर बाय का मतलब होता है राहगीर, कोई व्यक्ति वहाँ से निकल के जा रहा होगा तो जो व्यक्ति कहीं से जा रहा होता है उसे हिंदी में राहगीर बोलते हैं, उसे english में पासर बाई कहा जाता है। तो क्या मतलब हुआ कि पुलिस के अनुसार आप पासर बाई मतलब एक राहगीर ने कॉल्ड द पुलिस, पुलिस को फ़ोन किया, कॉल किया ऑन सैटरडे, शनिवार, ऑन सैटरडे आफ्टरनून मतलब शनिवार की आफ्टरनून को, रिगार्डिंग, रिगार्डिंग का मतलब होता है बारे में, regarding a male body lying, male body lying का मतलब एक पुरुष की, अ, लाश पड़े हुए होना, लाइंग का मतलब पड़ा हुआ होना, पड़ा हुआ होना, नियर राधा कृष्ण मंदिर, नियर राधा कृष्ण मंदिर के पास, अ, टेलीफोन मोहल्ला, अ, टेलीफोन मोहल्ला में राधा कृष्ण मंदिर के पास। आगे देखिए, A team reached the location and found that there were several stab wounds on the body, a deep cut on the throat and the face was partially burnt. क्या मतलब हुआ? A team reached the location, reach का मतलब होता है पहुंचना, एक मतलब एक टीम जो है वो लोकेशन मतलब उस स्थल पर पहुंची, एंड फाउंड और पाया, दैट की देयर वर सेवरल, सेवरल का मतलब होता है अनेक, there were several stab wounds मतलब कि, अ, बहुत, अ, there were several stab wounds बहुत सारे, अ, घोंपने के निशान, निशान थे। स्टेब का मतलब होता है किसी नुकीली चीज़ से या चाकू से, अ, किसी को घोंपना। अ, बहुत सारे सेवरल वुंड्स थे मतलब कि स्टेब के मतलब चा-, छुरे मारे जाने के, ऑन द बॉडी मतलब कि लाश पर। अ डीप, अ, कट, डीप मतलब गहरा, एक deep cut on the throat मतलब कि गले पर एक गहरा cut, and the face was partially burnt. दोस्तों पार्शियली का मतलब होता है आंशिक रूप से, अ, थोड़ा सा, तो उसे पार्शियली कहा जाता है और ये एक एडवर्ब है। तो and the face was partially burnt, और जो चेहरा था वो थोड़ा सा जला हुआ था, मतलब आंशिक रूप से जला हुआ था। The body was later identified as that of Harsh. क्या मतलब हुआ? और जो लाश थी वॉज लेटर आइडेंटिफाइड, लेटर मतलब बाद में, बाद में उसकी पहचान हुई, उसको आइडेंटिफाई किया गया, आइडेंटिफाई मतलब पहचान करना, as that of Harsh, Harsh के रूप में, Harsh 18, are resident of Sanjay colony, मतलब एक संजय कॉलोनी के निवासी, हु स्टडीड, जो कि पढ़ा करते थे, हु एक रिलेटिव प्रोनाउन है, हु स्टडीड मतलब जो पढ़ा करते थे, एट अ गवर्नमेंट स्कूल, एक सरकारी स्कूल में, इन द एरिया, क्षेत्र में, मतलब उस क्षेत्र में एक सरकारी स्कूल में पढ़ा करते थे।
His grand mother मतलब उनकी दादी, his grandmother and brother too were called, to का मतलब यहाँ भी के लिए, were called in, were called in to confirm the identity. क्या मतलब हुआ? उनकी दादी, उनकी दादी माँ एंड ब्रदर, उनके भाई को भी बुलाया गया, वर कॉल्ड मतलब उन्हें बुलाया गया, were called in to confirm मतलब पुष्टि करने के लिए, कंफर्म द आइडेंटिटी मतलब कि पहचान को, पहचान को, अ, पुष्टि करने के लिए उनकी दादी और, अ, भाई को बुलाया गया। आगे देखिए, पुलिस सेड, पुलिस ने कहा, they checked several CCTV footage and interrogated, uh, several boys in the area. क्या मतलब हुआ? पुलिस ने कहा दे चेक्ड, उस, उन्होंने जांच की, सेवरल, सेवरल मतलब कई, सेवरल सीसीटीवी फुटेज, कई सीसीटीवी फुटेज को उन्होंने जांच की, एंड इंटेरोगेटेड, इंटेरोगेटेड का मतलब होता है पूछताछ करना, और पूछता, पूछताछ की सेवरल बॉयज, कई लड़कों से, इन द एरिया, क्षेत्र में। The various cameras installed on the paths, on the paths leading to the jungle helped narrow down the list of suspects. क्या मतलब हुआ? द वेरियस मतलब जो कई जो लगे हुए थे कैमराज इंस्टॉल्ड, जो कैमरा इंस्टॉल्ड थे ऑन द पाथ मतलब रास्ते पर, लीडिंग टू द जंगल, जो जंगल की तरफ जाते हैं, हेल्प्ड उन्होंने मदद की। किस चीज़ में मदद की? नैरो डाउन, नैरो डाउन का मतलब जैसे मैंने आपको ऊपर बताया सीमित कर लेना होता है, आ, मतलब नैरो डाउन करने में द लिस्ट, लिस्ट को नैरो डाउन कर लेने में मदद की। ऑफ सस्पेक्ट्स, और वो लिस्ट की थी, लिस्ट की थी लिस्ट ऑफ सस्पेक्ट्स मतलब कि संदिग्धों की लिस्ट को नैरो डाउन करने में। Finally the clues led to the two juveniles, police said. क्या मतलब? फाइनली मतलब होता है अंततः या फिर आखिरकार, आखिरकार द क्लूज, जो क्लूज का मतलब होता है सुराग, जो कुराग, सुराग थे वो ले गए। लीड की सेकंड फॉर्म है ये लेड, इसका मतलब होता है ले जाना। जो क्लूज थे मतलब जो सुराग थे वो ले गए, कहाँ ले गए? Led to the two juveniles मतलब कि दो नाबालिगों के, अ, की तरफ ले गए, पुलिस सेड, पुलिस ने कहा। आगे देखिए, the clothes worn by the accused at the time of the crime to have been recovered at their instance. क्या मतलब है? जो कप, दो कपड़े थे द क्लॉथ्स वॉर्न जो पहने हुए थे बाय द एक्यूज्ड, आरोपियों के द्वारा, at the time of the crime मतलब कि अपराध के समय, टू हैव बीन रिकवर्ड। और ये दोस्तों, अ, ये हैव बीन जो है, अ, पैसिव वॉइस है, उन्हें भी टू हैव बीन रिकवर्ड मतलब उन्हें भी बरामद कर लिया गया है, एट देयर इंस्टेंस मतलब उनके कहने पर या उनके इशारे पर। इंस्टेंस का मतलब उदाहरण भी होता है, हलफनामा भी होता है और किसी के कहने पर भी होता है। क्या मतलब हुआ कि उनके कहने पर उनके जो कपड़े थे वो भी बरामद कर लिए गए हैं। DCP south Chandan Chaudhary said, Chandan Chaudhary DCP south जो है उन्होंने कहा। आगे देखिए, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिशियल्स, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिशियल्स का मतलब होता है जांच अधिकारी।
सेड, कहा, उन्होंने जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिशियल्स हैं, जो जांच अधिकारी हैं, उन्होंने कहा the victim was stabbed several times in front of his friends as the accused wanted to show off their clout in the area. क्या मतलब हुआ कि अधिकारियों के अनुसार the victim जो पीड़ित है वॉज स्टैब्ड सेवरल टाइम्स, उसे कई बार चाकू मारा गया था in front of his friends, उसके दोस्तों के सामने, एज the accused, जैसे कि आरोपी जो हैं accused wanted to show off, वो शो ऑफ मतलब दिखावा करना चाहते थे, शो ऑफ their clout, अपनी ताकत का दिखावा करना चाहते थे, अपनी ताकत दिखाना चाहते थे, इन द एरिया मतलब क्षेत्र में। कॉप्स आर ऑल्सो चेकिंग, इसका मतलब पुलिस इस चीज़ को भी जांच कर रही है, what chemical मतलब what chemical और substance was poured on the on his face that cause the burns. क्या मतलब है जो पुलिस है uh, वो इस चीज़ की भी जांच कर रही है कि क्या uh, कौन सा केमिकल या कोई सब्सटेंस मतलब पदार्थ वॉज पोर, पोर का मतलब होता है उड़ेलना, जो कि उड़ेला गया, वॉज पोर्ड मतलब उड़ेला गया ऑन his face, उसके चेहरे पर, that caused the Burns, जिसकी वजह से, uh, जिसकी वजह से बर्न्स मतलब कि जलन हुई, that cause the Burns जिसकी वजह से जलन हुई। आगे देखिए, Harsh is survived by his grandparents and an elder brother. क्या मतलब हुआ, जो हर्ष है वो सर्वाइव करता था मतलब रहता था अपने ग्रैंड पेरेंट्स मतलब माता पिता और एक भाई के साथ, and an older brother, older मतलब बड़े भाई के साथ। His parents passed away a few years ago. Pass away का मतलब होता है गुजर जाना। उसके जो माता पिता थे पास्ड अवे, वो पहले, पहले गुजर गए, अ फ्यू ईयर्स अगो मतलब कुछ साल पहले। His brother Raj, his brother Rajesh said, उसके भाई राजेश ने कहा, आई केम बैक, मैं वापस आया फ्रॉम स्कूल, स्कूल से, when I got to know, जब मुझे पता चला, my brother's body had been found, मतलब मेरे भाई की लाश पाई गई थी। Police came, police I and I went to see the body, और मैं I went to सी मतलब ये दोस्तों पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, I went to सी मैं देखने गया, I went to see the body मतलब लाश। He had multiple stab wounds, क्या मतलब हुआ, ही मल्टीपल का मतलब होता है कई सारे, he had multiple stab wounds, उसके कई सारे uh, जख्मों के uh, मतलब कि स्टेब वुंड्स थे, चाकू घोंपे जाने के वुंड्स थे, जख्म थे, ऑन, ऑन द फ्रंट मतलब सामने, एंड बैक और पीछे। He had left home around 1 P M and we thought he would be back soon but he never return. क्या मतलब हुआ, ही हैड, दोस्तों ये लीव की थर्ड फॉर्म है लेफ्ट, इसका मतलब होता है निकलना या फिर रवाना होना। तो क्या मतलब हुआ, ही हैड लेफ्ट होम, उसने घर छोड़ा था अराउंड 1 पी एम, एक बजे के आसपास, एंड we thought, हमने सोचा, ये थिंक की सेकंड फॉर्म है, we thought हमें, हमने सोचा, he would be back soon, वो जल्दी आ जाएगा, बट ही नेवर रिटर्न, लेकिन वो कभी भी वापस नहीं आया।
नेवर का मतलब है कभी भी, बट ही नेवर रिटर्न, लेकिन वो कभी भी वापस नहीं आया। जानकी हर्ष ग्रैंड मदर, जानकी जो हर्ष की दादी माँ है, ग्रैंड मदर सेड, कहा, इट वॉज लंच टाइम। क्या मतलब हुआ कि ये लंच का समय था, it was lunch time and he told me he is going to buy chowmein. क्या मतलब हुआ कि वो लंच टाइम था एंड ही उसने मुझे बताया he is going to buy chowmein, वह चाउमीन खरीदने uh, जा रहा है। And that would come back, come back, और वो वापस आ जाएगा, एंड ईट विद मी, और वो मेरे साथ खाएगा। इन वन आवर, एक घंटे में, our entire life has changed, हमारा जो पूरा जीवन है, एंटायर मतलब पूरा, एंटायर लाइफ हमारा जो पूरा जीवन है, हैज़ चेंज्ड, वो बदल गया है। I could not believe it, I could not believe it when the neighbours said it was my grand, grandson's body. क्या मतलब हुआ? आई कुड नॉट बिलीव, मैं यकीन नहीं कर सकी, I could not believe it, मैं इस चीज़ को यकीन नहीं कर सकी। व्हेन, जब, द नेबर सेड, जब पड़ोसियों ने कहा, it was my grandson's body, कि ये मेरे पोते की लाश है। आई फेंटेड, दोस्तों फेंट का मतलब होता है मूर्छित हो जाना, आ, मतलब कि बेहोश होकर गिर जाने को फेंट कहा जाता है, और ये इसकी सेकंड फॉर्म है। फर्स्ट फॉर्म होती है F A I N T, और ई डी लगने के बाद ये सेकंड और थर्ड फॉर्म हो जाती है। तो यहाँ पर इसको, आ, ये पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है तो इसको सेकंड फॉर्म के रूप में यूज़ किया गया। क्या मतलब हुआ? I fainted and still can't believe he is no more. क्या मतलब? आई फेंटेड में मूर्छित हो गई, मतलब बेहोश हो गई, एंड स्टिल, स्टिल का मतलब होता है अभी भी, एंड स्टिल अभी भी, कांट बिलीव ये विश्वास नहीं कर सकती, यकीन नहीं कर सकती, ही इज़ नो मोर कि वो जिंदा नहीं है। आगे देखिए, वाइल द फैमिली अलेज, जबकि while the family alleged, alleged का मतलब होता है आरोप लगाना है कथित रूप से। वाइल द फैमिली अलेज, जब परिवार ने आरोप लगाया, he was stabbed over fifty times, की उसे छुरा मारा गया था, ओवर फिफ्टी टाइम्स मतलब पचास बार से ज़्यादा। द डीसीपी सेड, डीसीपी ने कहा, द एक्चुअल स्टैब इंजरीज, जो एक्चुअल मतलब जो वास्तविक स्टैब इंजरीज हैं, मतलब चाकू मारने की जो इंजरीज हैं, uh, जख्म कह सकते हैं, जो चोट है, विल बी क्लियर, वो क्लियर हो जाएंगी इन द अटॉप्सी, अटॉप्सी मतलब पोस्टमार्टम में, विच हैज़ बीन कंडक्टेड, जो कि किया जा चुका है। हैज़ बीन के बाद थर्ड फॉर्म है, ये पैसिव वॉइस है, विच हैज़ बीन कंडक्टेड मतलब कि जो किया जा चुका है। The report is awaited, the report is awaited मतलब कि जो रिपोर्ट है उसका इंतज़ार है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी रिपोर्ट थी टाइम्स ऑफ इंडिया से, जो भी मैंने आपके सामने ट्रांसलेट की है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much, have a nice day, bye.